नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल Examlearner में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग देखेंगे reasoning का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लुप्त पदों को भरना, जहां से एक या दो प्रश्न आपको reasoning के पार्ट से हमेशा जो है पूछे जाते हैं। तो आपके लिए यह टॉपिक जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है, चाहे आप beo का एग्जाम देने जा रहे हो या फिर आर ओ ए आर ओ या UPPCS, इन सभी परीक्षाओं में reasoning के इस भाग से जो है आपको प्रश्न देखने को मिलता ही है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा और जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे। इसका Pdf आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके जो है डाउनलोड भी कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो चलिए जो है वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न यहाँ देख सकते हैं आप लोग जो है, तो यहाँ पाँच में जो है दो जोड़ा गया है तो सात हो गया है, और सात में से जो है चार माइनस किया गया है तो तीन हो गया है, यहाँ देख सकते हैं। तो पाँच में दो जोड़ा गया है और दो में जो है दो से गुणा किया गया है और उसको जो है माइनस कर दिया गया है। यहाँ देख सकते हैं आप बीस में दस जोड़ा गया है तो तीस हो गया है, और तीस में से जो है बीस माइनस किया गया है तो दस हो गया है। बीस कैसे माइनस किया गया है तो दस जोड़ा गया है, दस में दो से गुणा किया जाएगा तो बीस हो जाएगा। इस तरह तीस में बीस यहाँ माइनस किया गया है। यहाँ देख सकते हैं आप पंचानवे में पचास जोड़ा गया है तो एक सौ पैंतालीस हो गया है, और पचास गुणे दो जब करेंगे तो सौ हो जाएगा, और एक सौ पैंतालीस में सौ माइनस करेंगे तो आपका जो है कितना होगा तो फोर्टी फाइव। तो इस तरह आपका ऑप्शन सी यहाँ सही हो जाएगा। और दूसरा जो देखते हैं हम लोग, तो यहाँ जो है सभी को जो है जोड़ दिया गया, जैसे दस छः सोलह और एक सत्रह, नौ में नौ छः जो है पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह में कितना जोड़ा जाएगा तो सत्रह हो जाएगा, तो पंद्रह में दो जोड़ा जाएगा तो सत्रह हो जाएगा। तो यहाँ आपका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन बी दो होगा। यहाँ भी आप लोग देख सकते हैं बारह तीन जो है पंद्रह हो जाएगा, पंद्रह और दो जो है सत्रह हो जाएगा। तो टोटल जो है जोड़ने पे सत्रह तीनों में आ रहा है। और अगला जो क्वेश्चन है तो यहाँ देख सकते हैं जो है और तेरह क्वेश्चन नंबर थर्ड में जो है तेरह का स्क्वायर जो हो जाएगा आपका वन सिक्सटी नाइन होगा, एक सौ उनहत्तर, और चार का स्क्वायर जो हो जाएगा वह हो जाएगा सोलह। तो एक सौ उनहत्तर में से सोलह घटाएंगे तो आपका हो जाएगा एक सौ तिरपन। तो दोनों को जो है स्क्वायर करके जो है घटाया गया है। और यहाँ देख सकते हैं ग्यारह का स्क्वायर जो हो जाएगा एक सौ इक्कीस, और एक का स्क्वायर जो होगा एक ही होगा, तो एक सौ इक्कीस माइनस एक करेंगे तो हो जाएगा आपका एक सौ बीस, तो यहाँ हो जाएगा। इस तरह अगले वाले कॉलम में जो है दो का स्क्वायर हो जाएगा आपका चार, और छः का स्क्वायर हो जाएगा छत्तीस, तो छत्तीस माइनस चार कर देंगे तो हो जाएगा आपका बत्तीस। तो यहाँ आंसर जो हो जाएगा आपका वह होगा बत्तीस। और अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, क्वेश्चन नंबर फोर जो है, तो यहाँ देख सकते हैं क्वेश्चन नंबर फोर में जो है उन्नीस प्लस सत्रह जो है किया गया है तो हो जाएगा आपका छत्तीस, और नौ में जो है चार से गुणा करेंगे तो आपका हो जाएगा छत्तीस। इस तरह तेईस प्लस पच्चीस किया गया है तो आपका हो जाएगा फोर्टी एट यानी कि अड़तालीस, और बारह में जो है चार से गुणा करेंगे तो हो जाएगा आपका यहाँ अड़तालीस।
इस तरह यहाँ तेरह प्लस इकतीस हो जाएगा आपका चौवालीस, और चौवालीस में जो है किस संख्या से यहाँ गुणा करें तो आपका जो है ग्यारह से गुणा करने पे यहाँ हो जाएगा चौवालीस, तो आपका ऑप्शन बी यहाँ से हो जाएगा। और अगला जो प्रश्न है जो है क्वेश्चन नंबर फाइव, तो यहाँ देख सकते हैं अब सात का स्क्वायर जो है प्लस दो किया गया है तो सात का स्क्वायर हो जाएगा आपका उनचास प्लस दो तो हो जाएगा इक्यावन, और यहाँ जो है छः का स्क्वायर आपका हो जाएगा छत्तीस प्लस चार किया गया है तो हो जाएगा यहाँ चालीस। आगे जो है पाँच का स्क्वायर जो है आपका पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस में तीन जोड़ने पर जो है आपका अट्ठाईस हो जाएगा, तो आपका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन सी जो है तीन। और अगला जो क्वेश्चन है प्रश्न संख्या छः जो है तो चौबीस, इकतीस और छब्बीस ये तीनों को जब जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा इक्यासी, और यहाँ जो है बीस, पच्चीस और छत्तीस इन तीनों को जोड़ने पर जो हो जाएगा आपका इक्यासी, और आगे जो है सैंतीस प्लस उन्नीस तो जोड़ेंगे जो है तो आपका हो जाएगा नौ सात सोलह और तीन एक चार एक पाँच छप्पन। छप्पन में कितना जोड़ें कि इक्यासी हो जाए, तो छप्पन में जब आप पच्चीस जोड़ेंगे तो आपका इक्यासी हो जाएगा, तो आपका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन डी ट्वेंटी फाइव। और अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। तो यहाँ जो है यह पच्चीस जो है यह पाँच का स्क्वायर है और छत्तीस जो है यह छः का स्क्वायर है, तो पाँच और छः जोड़ेंगे तो आपका ग्यारह हो जाएगा। और यहाँ इस तरह जो है उनचास जो है सात का स्क्वायर है और इक्यासी जो है यह नौ का स्क्वायर है, तो सात और नौ जोड़ेंगे तो आपका सोलह होगा। और यहाँ जो है सोलह या चार का स्क्वायर है और चौंसठ जो है यह आठ का स्क्वायर है, तो दोनों को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा कितना बारह। तो आंसर जो आपका होगा ऑप्शन ए जो है बारह। और अगला क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर एट, तो यहाँ जो है बानवे प्लस अड़तालीस दोनों को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा एक सौ चालीस, और एक सौ चालीस में जो आप दो से जो है भाग करेंगे तो आपका जो हो जाएगा सत्तर, तो यहाँ सत्तर हो जाएगा। और अगला जो है चौंसठ प्लस बयालीस इन दोनों को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा एक सौ छः, एक सौ छः में दो से भाग करेंगे तो आपका तिरपन होगा। और इस तरह आगे जो है बावन और प्लस कितना जोड़ेंगे कि जो है आपका नब्बे हो जाएगा, तो बावन और अड़तीस जो है जोड़ेंगे तो आपका नब्बे होगा, तो नब्बे में दो से जो है भाग किया गया है तो यहाँ हो जाएगा आपका पैंतालीस। तो आपका आंसर जो होगा ऑप्शन सी जो है अड़तीस। और अगला जो है क्वेश्चन नंबर नाइन देखते हैं। तो यहाँ जो है ये दो का स्क्वायर हो जाएगा चार, और चार को जो बीस में जोड़ेंगे तो चौबीस हो जाएगा यहाँ आपका। और अगला जो है तीन का स्क्वायर नौ होगा, नौ को जब तीस में जोड़ेंगे तो आपका उनतालीस हो जाएगा। यहाँ जो हो जाएगा चार का स्क्वायर तो यह सोलह होगा, और सोलह को जब चालीस में जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा छप्पन। तो आंसर आपका क्या हो जाएगा यहाँ छप्पन, यानी कि ऑप्शन डी सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस जो है, तो यहाँ जो है अट्ठारह अट्ठारह में जो है तीन जोड़ने पर जो हो जाएगा आपका इक्कीस, यहाँ छः माइनस तीन किया गया है तो तीन होगा, तो अट्ठारह प्लस तीन इक्कीस हो जाएगा। और यहाँ जो है इक्कीस में जो है पाँच जोड़ा गया है तो नौ माइनस चार करेंगे तो आपका जो है पाँच होगा, तो इक्कीस पाँच जो हो जाएगा छब्बीस। और अगले वाले कॉलम में जो है चौबीस में से आठ माइनस तीन करेंगे तो पाँच हो जाएगा, चौबीस पाँच जो है हो जाएगा आपका उनतीस। यहाँ जो है ज़्यादा वाले को कम में जो है घटाया गया है, जरूरी नहीं कि ऊपर से नीचे ही क्रम में, नीचे से ऊपर भी जो है यहाँ घटाया गया है। तो याद रखिएगा अधिक वाले से जो है कम को घटाया गया है। तो इस तरह आपका चौबीस माइन चौबीस प्लस पाँच जो हो जाएगा उनतीस, आठ माइनस तीन तो पाँच होगा यहाँ, तो चौबीस प्लस पाँच जो है आपका उनतीस हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन डी यहाँ से हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ग्यारह जो है, तो यहाँ जो है छः सत्ते जो है बयालीस माइनस पाँच जो हो जाएगा सैंतीस होगा, और पाँच में जो है छः से गुणा किया गया माइनस सात, तो पाँच छः का तीस माइनस सात जो हो जाएगा तो तेईस आ जाएगा आपका। तो इस तरह आगे भी चार पच्चीस जो है आपका बीस होगा और माइनस छः तो आपका हो जाएगा चौदह। आंसर जो होगा आपका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बारह जो है, तो यहाँ देख सकते हैं ये एक सौ उनहत्तर जो है तेरह का स्क्वायर है, एक सौ इक्कीस जो है ये ग्यारह का स्क्वायर है और चौंसठ जो है आठ का स्क्वायर है। तो तेरह ग्यारह और आठ जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा बत्तीस। और आगे भी जो है यहाँ देख सकते हैं एक सौ चौवालीस जो है बारह का स्क्वायर है और एक सौ छियानवे जो है ये चौदह का स्क्वायर है और इक्यासी जो है नौ का स्क्वायर है। तीनों को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा थर्टी फाइव। और अगले वाले कॉलम में जो है दो सौ नवासी जो है यह सत्रह का स्क्वायर है और चार सौ इकतालीस जो है इक्कीस का स्क्वायर है और दो सौ पच्चीस जो है पंद्रह का स्क्वायर है। तो तीनों को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा जो है तिरपन। तो आपका आंसर जो होगा ऑप्शन ए जो है तिरपन सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन जो है, तो यहाँ भी आप देख सकते हैं एक सौ उनहत्तर जो है यह तेरह का स्क्वायर है और चौंसठ जो है आठ का स्क्वायर है और इक्यासी जो है नौ का स्क्वायर है। जब तीनों को जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा तीस। और यहाँ भी देख सकते हैं छः सौ पच्चीस जो है यह, तो यह जो है छः सौ पच्चीस जो है यह पच्चीस का स्क्वायर है और उनचास जो है सात का स्क्वायर है। तो दोनों को जब जोड़ेंगे आप तो पच्चीस सात बत्तीस, तो आपको टोटल लाना कितना है पचास। तो बत्तीस में कितना और जोड़ेंगे तो आप पचास हो जाएगा, तो बत्तीस में अट्ठारह और जोड़ेंगे तो आपका पचास हो जाएगा। तो अट्ठारह का स्क्वायर आपको देखना है इसमें से कौन सा होगा, तो अट्ठारह का स्क्वायर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए जो होगा तीन सौ चौबीस। और यहाँ थर्ड वाले कॉलम में ही आप देख लीजिए जो है बारह सौ छियानवे जो है ये छत्तीस का स्क्वायर है और पाँच सौ छिहत्तर जो है यह चौबीस का स्क्वायर है। तो छत्तीस प्लस चौबीस और सौ जो है यह दस का स्क्वायर है, तो छत्तीस चौबीस और दस जो हो जाएगा आपका सत्तर हो जाएगा। और अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, तो यहाँ देख सकते हैं जो है तीन में जो है दो से गुणा किया गया है तो छः हो जाएगा और पाँच में दो से गुणा किया गया है तो दस हो जाएगा। और आगे जो है यहाँ देख सकते हैं चार में दो से गुणा किया गया तो आठ हो जाएगा, तो यहाँ भी दो में जो है दो से गुणा होगा तो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो यानी कि आंसर आपका जो होगा वह चार होगा। और आगे भी देख लेते हैं जो है, तो यहाँ देख सकते हैं तीन में दो से गुणा किया गया तो छः हो जाएगा और चार में दो से गुणा किया गया तो आठ हो जाएगा। और आगे भी जो है यहाँ तीन में जो है तीन से गुणा किया गया तो नौ होगा और पाँच में तीन से गुणा किया गया तो पंद्रह हो जाएगा। तो आंसर जो आपका होगा यहाँ ऑप्शन बी जो है चार हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। तो यहाँ देख सकते हैं जो है सत्रह प्लस आठ जो है आपका कितना हो जाएगा पच्चीस, और पच्चीस में जो है पाँच से भाग किया गया है तो आपका पाँच आ जाएगा। और इस तरह यहाँ भी तेरह प्लस सात करेंगे तो बीस होगा, बीस में जो है पाँच से भाग करेंगे तो आपका चार आ जाएगा। और आगे जो है छः प्लस बारह करेंगे तो अट्ठारह हो जाएगा, अट्ठारह में जो छः से भागा करेंगे तो आपको तीन मिलेगा। और यहाँ भी दस प्लस छः जो है सोलह हो जाएगा, सोलह में जब चार से आप भाग करेंगे तो आपका आंसर जो प्राप्त होगा वह होगा चार। तो ऑप्शन ए जो है सही हो जाएगा आपका। और अगला क्वेश्चन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। तो यहाँ जो है सभी संख्या में जो है यहाँ सात से जो है आप देख सकते हैं गुणा किया गया, तो सात दूना जो है हो जाएगा आपका चौदह, सात त्रिक इक्कीस, सात चौक अट्ठाईस। और यहाँ भी सात त्रिक जो है इक्कीस होगा, सात चौक अट्ठाईस, सात पच्चीस पैंतीस। और यहाँ इस वाले कॉलम में सात चौक जो है अट्ठाईस होगा। और यहाँ दो जो है ऑप्शन जो दिया हुआ है तो एक में हो जाएगा सबसे पहले अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, और फिर जो सात पच्चीस पैंतीस, फिर जो है सात छः बयालीस। तो आंसर जो होगा आपका अट्ठाईस और बयालीस, यानी कि ऑप्शन बी जो है यहाँ सही हो जाएगा। और अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन जो है, तो यहाँ देख सकते हैं जो है आठ माइनस छः किया गया है तो आठ माइनस छः हो जाएगा दो होगा, प्लस दो तो चार हो जाएगा। और यहाँ भी बारह माइनस पाँच तो बारह माइनस पाँच हो जाएगा सात, और प्लस आठ पंद्रह होगा, और तेरह माइनस दस तीन होगा, तीन में जो है कितना जोड़े कि अट्ठारह हो जाएगा तीन में, तो पंद्रह जोड़ने पर जो है तीन प्लस पंद्रह जो है तो आपका अट्ठारह होगा। तो आंसर जो आपका होगा ऑप्शन बी पंद्रह। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो है एटीन। तो यहाँ देख सकते हैं आप जो है तीन का क्यूब जो है आपका हो जाएगा सत्ताईस, और सात का क्यूब जो हो जाएगा वह आपका तीन सौ तैंतालीस। तो दोनों को जब जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा तीन सौ सत्तर। यहाँ आगे भी दो का क्यूब होगा आठ और छः का क्यूब हो जाएगा दो सौ सोलह, दोनों को जोड़ेंगे तो आपको दो सौ चौबीस मिल जाएगा। और आगे भी जो है एक का क्यूब आपका एक ही होता है, और कितना और जो है आपको जोड़ना है कि सात सौ तीस हो जाए, तो जो नौ का क्यूब जो है आप देख सकते हैं तो नौ का क्यूब होता है सात सौ उनतीस, तो सात सौ उनतीस प्लस एक जोड़ने पर हो जाएगा आपका सात सौ तीस। तो आंसर जो आपका होगा ऑप्शन सी जो है नौ। और अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन जो है, तो यहाँ देख सकते हैं जो है पाँच में छः जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा ग्यारह, और ग्यारह में छः जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा सत्रह, और यहाँ भी जो है तेईस में छः जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा उनतीस, और उनतीस में छः जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा पैंतीस। यहाँ भी इकतालीस में छः जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा फोर्टी सेवन, और फोर्टी सेवन में जो है सिक्स और जो है जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा फिफ्टी थ्री। तो आपका आंसर जो होगा आपका फोर्टी सेवन, यानी कि ऑप्शन जो है सी सही हो जाएगा आपका। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी जो है, तो यहाँ जो है साठ यानी चालीस प्लस साठ जोड़ेंगे तो आपका सौ होगा, सौ माइनस बीस कर देंगे तो आपका अस्सी आ जाएगा। और यहाँ भी जो है पचास प्लस तीस जोड़ेंगे तो आपका अस्सी होगा, और अस्सी में बीस माइनस कर देंगे तो आपका हो जाएगा साठ। और आगे भी जो है चालीस प्लस बीस जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा साठ, और साठ में बीस माइनस कर देंगे तो आपका आ जाएगा चालीस। तो आंसर जो होगा आपका ऑप्शन बी यहाँ सही होगा चालीस। और अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, तो यहाँ जो है तीन में जो है तीन से गुणा किया गया तो नौ हो जाएगा, नौ में फिर तीन से आप गुणा करेंगे तो सत्ताईस होगा, और सत्ताईस में फिर तीन से जो है गुणा करेंगे तो आपका इक्यासी हो जाएगा। इस तरह आगे भी जो है छः में जो है तीन से गुणा करेंगे तो जो है आपका अट्ठारह हो जाएगा। यहाँ सॉरी मिसप्रिंट है, सोलह नहीं, यहाँ अट्ठारह कर लीजिएगा आप लोग। तो छः में तीन से गुणा करेंगे तो अट्ठारह हो जाएगा, अट्ठारह में तीन से गुणा करेंगे तो चौवन होगा, और चौवन में तीन से गुणा करेंगे तो आपका एक सौ बासठ। आगे भी इस तरह करना है आपको, सात में तीन से जो है गुणा करेंगे इक्कीस, इक्कीस में फिर तीन से जो गुणा करेंगे तो आपका हो जाएगा सिक्सटी थ्री। तो आंसर जो होगा आपका ऑप्शन बी सिक्सटी थ्री। फिर सिक्सटी थ्री में जो है तीन से गुणा करेंगे तो आपका हो जाएगा वन एटी नाइन। तो आंसर यहाँ जो होगा आपका ऑप्शन बी सही होगा सिक्सटी थ्री। और अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं नौ गुणे बारह और नीचे जो है पंद्रह गुणे एक सौ अस्सी। तो इस इनको काटेंगे जो है तो हो जाएगा आपका नौ दूना अट्ठारह यानी कि बीस हो जाएगा यहाँ। और यहाँ जो है इसको हम यानी कि तीन से काट देंगे, तीन पच्चीस पंद्रह, तीन चौको बारह, चार पच्चीस बीस। तो यहाँ आपको मिल जा रहा है कितना, ट्वेंटी फाइव। इस तरह आगे भी जो आपको करना है सभी में जो आपको ट्वेंटी फाइव जो है मिलेगा। और आगे यहाँ जो इस तरह इसको आपको करना है तो पाँच देख लेते हैं, तो पाँच गुणे जो है पंद्रह बटा पच्चीस गुणे क्वेश्चन मार्क बराबर जो है आपको पच्चीस लाना है। तो आप इसे काट देंगे, पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा और पाँच तिया पंद्रह और तीन में पच्चीस से गुणा करेंगे तो हो जाएगा आपका सेवेंटी फाइव। तो आंसर जो होगा आपका ऑप्शन बी जो है सेवेंटी फाइव। और अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री जो है, तो यहाँ जो हो जाएगा आपका, यहाँ देख सकते हैं सामने जो नौ का यहाँ स्क्वायर है इक्यासी, और यहाँ भी देख सकते हैं आप सात का स्क्वायर है उनचास, और पच्चीस जो है किसका स्क्वायर हो जाएगा तो यह पच्चीस पाँच का स्क्वायर हो जाएगा। तो आंसर जो होगा आपका ऑप्शन ए जो है पाँच। और इस तरह आगे भी जो है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ जो है देख सकते हैं आप, चार में जो है दो से गुणा किया गया है तो चार दूना आठ प्लस तीन यानी कि ग्यारह हो जाएगा। और आगे भी जो है छः, यहाँ देख सकते हैं आप, नौ दूना सॉरी छः दूना जो है आपका हो जाएगा बारह प्लस तीन करेंगे तो आपका हो जाएगा पंद्रह। तो आंसर जो आपका सही होगा वह पंद्रह होगा। और आगे भी जो हम लोग देख लेते हैं तो यहाँ नौ दूना जो है आपका हो जाएगा अट्ठारह प्लस तीन करेंगे तो आपका इक्कीस हो जाएगा। और आगे भी जो है सात दूना चौदह प्लस तीन करेंगे तो हो जाएगा सत्रह। तो आंसर जो होगा आपका यहाँ ऑप्शन सी सही होगा फिफ्टीन, छः दूना बारह प्लस तीन ऐड करेंगे तो होगा पंद्रह। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव जो है, तो यहाँ देख सकते हैं आप लोग पाँच में दो से गुणा किया गया है, पाँच दूना दस प्लस दो ऐड किया गया है, दो बारह हो जाएगा। इस तरह आगे भी जो है क्लाकवाइज इसे गुणा करना है, पाँच सॉरी पाँच दूना दस दो बारह हो गया, बारह दूना चौबीस प्लस दो छब्बीस, आगे भी छब्बीस दूना बावन दो चौवन, और आगे भी जो है चौवन में दो से गुणा करना है प्लस दो ऐड कर देना है तो चौवन दूना हो जाएगा आपका एक सौ आठ प्लस दो ऐड करेंगे तो एक सौ दस। फिर जो है आपको एक सौ दस में जो है दो से गुणा करना है तो हो जाएगा एक सौ बीस और प्लस दो ऐड करेंगे तो हो जाएगा आपका एक सौ बाईस, सॉरी एक सौ दस में जो है दो से गुणा करेंगे तो हो जाएगा दो सौ बीस और दो सौ बीस में दो ऐड करेंगे तो हो जाएगा आपका दो सौ बाईस। तो आंसर जो सही होगा आपका ऑप्शन ए दो सौ बाईस। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स जो है, तो यहाँ देख सकते हैं आप जो है, तो यहाँ एंटी क्लॉकवाइज जो है आपको गुणा करना है तो पाँच में दो से गुणा करेंगे तो हो जाएगा दस, दस माइनस यहाँ माइनस करना है, माइनस दो करेंगे आठ हो जाएगा, तो आठ में जो है दो से गुणा करेंगे सोलह होगा, सोलह में जो है आपको माइनस तीन कर देना है तेरह हो जाएगा। इस तरह आगे भी जो है तेरह में दो से गुणा करेंगे जो है तो हो जाएगा छब्बीस, छब्बीस माइनस चार कर देंगे तो हो जाएगा बाईस। आगे भी जो है बाईस में दो से गुणा करेंगे तो चौवालीस हो जाएगा, चौवालीस माइनस पाँच करेंगे तो हो जाएगा उनतालीस। आगे भी जो है उनतालीस में दो से गुणा करेंगे जो है तो हो जाएगा आपका सेवेंटी एट, सेवेंटी एट में से जो है आपको छः माइनस कर देना है तो आपका हो जाएगा सेवेंटी टू। तो आंसर जो हो जाएगा आपका ऑप्शन बी जो है सही हो जाएगा सेवेंटी टू। और अगला क्वेश्चन देखते हैं ट्वेंटी सेवन जो है, तो यहाँ जो हो जाएगा आपका सात में जो है दो से गुणा किया गया है, सात दूना चौदह प्लस एक ऐड किया गया है तो पंद्रह होगा। पंद्रह में फिर जो है आपका दो से गुणा किया गया है तो पंद्रह गुणे दो प्लस एक तो इकतीस हो जाएगा। इस तरह आगे भी जो है इकतीस में दो से गुणा करेंगे प्लस एक ऐड कर देंगे तो इकतीस दूना हो जाएगा बासठ प्लस एक तिरसठ। आगे भी जो है तिरसठ में दो से गुणा करेंगे प्लस एक ऐड कर देंगे तो हो जाएगा एक सौ सत्ताईस। और आगे भी जो है एक सौ सत्ताईस में दो से गुणा करेंगे प्लस वन ऐड कर देंगे तो हो जाएगा आपका जो है एक सौ सत्ताईस दूना हो जाएगा आपका दो सौ चौवन प्लस एक ऐड करेंगे तो हो जाएगा आपका दो सौ पचपन। तो ऑप्शन सी यहाँ सही हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन ट्वेंटी एट जो है देख लेते हैं।
तो यहाँ भी जो है सेम टाइप का ही क्वेश्चन है, तो तीन में दो से गुणा किया गया है तो तीन दूना छः प्लस एक ऐड किया गया है सात होगा। और आगे भी जो है सात में दो से गुणा किया गया है प्लस एक ऐड किया गया है तो सात दूना चौदह एक पंद्रह, आपका आंसर जो होगा ऑप्शन ए सही होगा पंद्रह। आगे भी जो है देख लेंगे तो पंद्रह दूना तीस एक इकतीस, फिर इकतीस में दो से गुणा करेंगे प्लस एक ऐड करेंगे तो तिरसठ होगा, और तिरसठ में जो है दो से गुणा करेंगे प्लस एक ऐड करेंगे तो हो जाएगा आपका एक सौ सत्ताईस। तो आंसर जो होगा यहाँ आपका ऑप्शन ए सही होगा फिफ्टीन। और अगला क्वेश्चन ट्वेंटी नाइन जो है देख लेते हैं। तो यहाँ आप लोग देख सकते हैं ऊपर वाले कॉलम में जो है तीन दिया हुआ है, नीचे जो है कॉलम में सिक्स दिया हुआ है, तो थ्री सिक्स आगे भी जो है इस तरह। तो यहाँ देख सकते हैं आप तीन अपने से एक छोटी संख्या से जो है गुणा किया गया है नीचे वाले कॉलम में, तो तीन से एक जो कम हो जाएगा तो तीन में एक जो माइनस करेंगे दो होगा, तो तीन गुणे दो छः हो जाएगा। आगे भी जो है आठ से एक जो कम करेंगे तो सात होगा, तो आठ सत्ते छप्पन। आगे भी जो है दस में एक माइनस कर देंगे तो जो है नौ होगा, नौ में दस में नौ से गुणा करेंगे नब्बे हो जाएगा। आगे भी जो है दो माइनस एक करेंगे तो एक होगा, एक में गुणा करेंगे दो का तो दो हो जाएगा। आगे भी जो है यहाँ आप जो है देख सकते हैं तो पाँच जो हो जाएगा, तो यहाँ पाँच से जो है गुणा करेंगे, पाँच माइनस एक करेंगे तो चार होगा, और चार में जो है पाँच से गुणा करेंगे तो हो जाएगा आपका बीस। आगे भी जो है एक, एक में से माइनस वन करेंगे जीरो हो जाएगा, तो एक में जीरो का जो है गुणा करेंगे तो आपका आंसर जो होगा जीरो होगा। तो आंसर जो आपका यहाँ सही हो जाएगा आपका ऑप्शन ए फाइव। और अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है, तो यहाँ देख सकते हैं जो है छः प्लस चार जो है यहाँ देख सकते हैं तीन प्लस पाँच तो हो जाएगा आठ, आठ का स्क्वायर हो जाएगा चौंसठ, पाँच प्लस चार हो जाएगा नौ, नौ का स्क्वायर हो जाएगा इक्यासी, और चार प्लस दो छः, छः का स्क्वायर छत्तीस। आगे भी जो है छः प्लस चार यानी कि दस हो जाएगा, तो दस का स्क्वायर जो हो जाएगा वो आपका हंड्रेड यानी कि सौ हो जाएगा। तो दोस्तों ये था जो है रीजनिंग के कुल तीस जो है महत्वपूर्ण प्रश्न। आगे भी जो है इसके अगले पार्ट में जो है कुछ और महत्वपूर्ण जो है प्रश्न हम लेकर आएंगे। यदि वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, और चैनल को अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।